जिनके सीने में भारत माता के लिए प्रीम हैं और जिनके रदों में देश प्रीम की आगनी ज्वाला निरंतर धधक रही है ऐसे सब भाई भेन आज इस राश्ट्रियज में अपने जीवन की आहोतियां देने के लिए आए ज्यादा संख्या योकों की है और युवा शब्द संस्कृत में युव मिश्णा मिश्णे धातों से बनता है युवा का आर्थ ही है जो उथल पुथल मचा दे जो परिणाम की चिंता नहीं करता जो अपने जज़बातों पर भरुसा रखता है खुद पर भरुसा रखता है और जिसमें पूरे युग को परिवर्तन करने की ख्षमता है उसी को युवा कहते हैं आज हमारे सामने जितने प्रश्ण हैं उन प्रश्णों का हमें खुद समाधान बनना है हम कोचते रहते हैं देश के प्रधान मंत्री ये नहीं करते हम दोश देते रहते हैं सरकारों को सरकारें ये नहीं करती हम दुखी होते रहते हैं हम परिशान होते रहते हैं हम निराश हतास होकर के बैठे होते हैं कि देश सही दिशा में नहीं जा रहा है चार उत्राफ अन्याय हो रहा है शोशन हो रहा है चेप्रश्ण आदिवासी वनवासियों का हो उनको अपने जमिनों से बेदखल करके जारखंड च्छतिस गड़ उड़ी सा इनमात्र तीन प्रांतों की ही बात करें तो आजादी के इन 65 वर्षों में कई हजार गाओं को पूरी तरह से उजाड़ दिया गया है अब आप सोचिए कि आपके पास में खेती करने की जो दो, चार, पांच, एकड़ जमीन हो आपके रहने की कोई जोपड़ी हो और उससे आपको बेदखल करके पूरी तरह से सड़क पर ला करके छोड़ दिया जाए ना खेती करने के लिए आपके पास कोई जमीन है, ना रहने के लिए कोई मकान है पढ़ाई का तो प्रश्नी ही नहीं ना कोई स्कूल, ना कोलेज, इनिवर्शिटी तो दूर दूर की बात ना कोई नोकरी है, ना कोई धंदा है आप क्या करेंगे यही हालात आजाती कि इन 65 वर्शों में हिंदुस्तान के आदिवासी वनवासियों के साथ हो उनको अब दखल करके एक दो नहीं, recorded है यह चीज कि आज हजारों ऐसे गाउं हैं जहां से आदिवासी वनवासियों को बेदखल करके एकदम सड़क पर लाकर की चौराहे पर लाकर के खड़ा कर दिया ना उनके लिए स्कूल है, ना उनके लिए कॉलेज है, ना उनके लिए इनिस्टी है, ना उनके लिए छिकित साल है, ना उनके लिए हॉस्पिटल है नोकरी धंदा मैंने का उनके लिए दूर की बात है खाने के लिए कोई व्यवस्ता नहीं जीने के लिए कोई व्यवस्ता नहीं कोई जमीन ऐसी नहीं जहाँ मेहनत करके अपने पेट भर सके और कोई जगे ऐसी नहीं जहाँ पर रहे करके अपने सिर ढख सके ऐसा एक दो के नहीं ऐसा हजारों गाओं के लाखों वनवासियों के साथ किया गया और बाद में जब वो नकसलवादी आतंकवादी बन जाते हैं कोई माओवादी बन जाते हैं फिर कहते हैं कि ये देश के लिए खत्रा है देश के लिए खत्रा वो वनवासि और आदिवासी नहीं देश के लिए खत्रा वो लोग हैं जो सत्ताओं की सिंखासंद पर बैठकर कि इस देश को लूट रहे हैं मैं को नकसलवाद और मावबाद की ही हिदायत नहीं कर रहा हूं उसका समर्थन नहीं कर रहा हूं उसका कोई पोशक नहीं हूं लेकिन बात यह है कि आजादी के 65 वर्षों से आदिवासी वनवासी अपने हक की लड़ाई लड़ रहे हैं कोई भीख नहीं मांग रहे हैं प्राकरतिक न्याई यह है नैसरगी की न्याई यह है ईश्वर की न्याई वबस्ता यह है कि जो भी हिंदुस्तान में पैदा हुआ है वो वनवासी आदिवासी वो सवन है वो दलित है वो अबालमी की है वो हिंदू है वो मुसल्मान है 121 कोड लोगों का इस हिंदुस्तान में बराबर का हक है जो हमको मिला नहीं बात के वला अधिवासिय वनवासियों के नहीं है बात सबरलू क्यों भी है बात दलितू क्यों भी है हम 121 कोड भारतियों की बात करना चाहते हम भारत को खंडखंड नहीं करना चाहते हम भारत के एक ताखंड तासम प्रवता की बात करते और इस पूरे भारत को एक साथ ले करके आगे बढ़ना चाहते हैं आजादी की 65 वरसों से किसान अपने हक के लड़ाई लड़ रहे हैं वो कहते हैं लेंड अक्यूजिशन एक्ट लगा करके उनको भी अपने खेतों से अपने जमीनों से अपने गाउं से बेदा खल कर दिया गया है ये तो आदिवासी वनवासियों की बात नहीं पूरे हिंदुस्तान में डैम बनाने के नाम पर चोड़ी चोड़ी सड़कें जिसमें सड़क बनाई जाती है 60 विट की और उसके दूर दूर तक 200-200 मिटर तक लेंड का एक्विजिशन कर लिया जाता है चंद कोड़ियों में जमीन ले करके और वो खर्व रुपे में उनको जमीन दे दी जाती है किसान 65 वर्षों से खाली एक कानून बदनने के लिए अंदोलन कर रहे है कि लेंड एक्विजिशन एक खतम करो लेकिन 65 वर्षों में आज सक वो लेंड एक्विजिशन एक खतम नहीं हुआ है और हमारा ये संकल्प है हम किसानों के लिए ये लेंड एक्विजिशन एक तो खतम करवाएंगे ही फार्मस इंकम आयोग राश्टी किसान आय आयोग ये भी हम बनवाएंगे कि जिससे कि उनके हाला ठीक हो सकते फार्मस इंकम कमिशन आज तक नहीं बना चपरासी से लेकर के प्रधान मंत्री तक राश्ट्पती तक सब का वेतन बढ़ गया एक चपरासी जो ओधर से उदर फायल रखने का काम करता है या कोई जो बड़े Aufgahar होते हैं उनको पानी पिलाने का काम करता है जो ओफिस में फायल इदर से उदर उठाने का काम करता है और यदि किसी की फाइल उपर नीचे करने पड़े तो उसकी रिश्वता लग से लेता उस 87 के तो 15,000 रुपए लेकिन हिंदुस्तान के करीब 70 करोड से जादा लोग जो खेती की जिन्दगी जी रहे हैं खेत में जिन्दगी जी रहे हैं देश के 121 करोड लोगों के लिए अन पैता कर रहे हैं जो इस देश का अन दाता हो भूग से मरता है और उस किसान की हालात यह कि वो 21 रुपए भी पूरे महने के प्राप्त नहीं करता है सारे के सारे हिंदुस्तान के किसान सरकारी आंकडों के नुसार गरीबी रेखा के नीची जीते हैं मैं सारे के सारे ना कहूं तो 99% किसान ऐसे हैं जब तक उनके लिए ये National Income Commission किसानों के लिए फार्मर्स के लिए नहीं बनेगा तब तक उन किसानों का भला नहीं हो सकता लेकिन हुआ क्या आजादी की 65 वर्शों में किसान के हक की लड़ाई लड़ने के लिए बाद से अंदोलन खड़े हुए और खत्म हो गए लेकिन किसान हिंदुस्तान का आज भी बेबस है लाचार है दरिद्र है बुरे हाल है किसानों के लड़ाई हमको लड़नी है आदी वासी वनवासी हों को उनका हक दिलाना है भूसंबदाओं की जो लूट कर रहे हैं वो गुनेगार भारत माता के हत्यारे जिनोंने आज तक लाखों करोड रुपे लूट चुके हैं और अभी करीब 20,000,000,000,000 क्रोड पे की भूसंबदाओं का तो पता लोग चुका है जिसको कहते हैं नौन रिजर्वस हैं उनको भी बचाना है एक तरफ भूसंबदाओं को बचाना है और दूसरी तरफ इन वनवासी आदिवासी को भी सम्मान और अभी इमान के साथ जीने का हग दिलाना है मैं तो कहता हूँ जो गरीब कहा जाता है जारकंड को उच्छतिस गड को और उडिसा को यह दियां की भूसंबदाओं की लूट खत्म हो जाए तो अकेला उडिसा अकेला च्छतिस गड और अकेला जारकंड अमरिका से भी जादा ताकत वर हो सकता इतनी ताकत इस जमीन में यह कोई मात्रा आपको जोज जुनून दिलाने के लिए नहीं यह आपको हकीकत बता रहा हूँ यहां आइरेन ओर से लेकर के कॉल से लेकर के मैगनिशम से लेकर के तेल से लेकर के और हीरे से लेकर के तमाम मिन्नस बोलते हैं 89 प्रकार के ऐसे भूसम पदाएं है आज खाली किसानों के और वनवासियों की बात नहीं शम के मुल्लांकन को लेकर कि कितना ज़्यादा पक्षबात है अब पिसले दिनों हिंदुसान वे एक सर्वे हुआ 81 हजार लोगों के पास में 1.2 ट्रिलियन से ज़़ादा की एकोमिक वैल्थ है कितने 1.2 ट्रिलियन डोलर से ज़़ादा की एकोनमिक वैल्थ है यह तो जो पूरे सर्वे हैं उनकी बात कर रहाओ 81 हजार लोगों ने जो अपनी बैलंस इर्ट दिखा रहा किए जो उनके पास मकाला है वो नहीं। जो पेपर पर है एक होता है economic wealth पेपर पर एक underground अब जैसे उसके पास में यह दिस किलो सोना है और उसने या 1 कोंटल सोना है या 10 कोंटल सोना है आप सोचते हों किया 10 कोंटल सोना भी रखते हैं गदाफी के पास में 14 से कुंटल्स होना था कितना और हिंदुस्तान में एक दो नहीं 100 से ज़्यादा गद्दाफी हैं और उनका भी पता लगाएंगे और आपको बताएंगे किस तरह से लूट करके बैठें क्या गद्दाफी जैसा एक भी वेइमान नहीं है हिंदुस्तान में गद्दाफी जैसे तो सेंकुणों उस देश की तो एकोनोमिक वेल्थ आप कितनी सो सकते हैं चार से पांच लाग करोड रुपए कि उस देश की जीडीपी कितनी चार से पांच लाग करोड की जीडीपी हो तो ऐसी भुखा नंगा देश है और उस देश का जब एक राजा चोदे सो क्यूंटल तो सोना और करीब दस लाग करोड रुपए की एकोनोमिक वेल्थ उसकी थी हिंदुस्तान में तो एक दो नहीं सेंकडों गदाफी हैं और उन्हों इस देश को लूट-लूट करके बुरे हाल किया हुआ है भाई भेनो मैं आप से बात कर रहा था एकोनूमिक वैल्ट जो बैलेंस इट के उपर है वो लोगों की है वन पॉइंट टू ट्रिलियन डॉल और पिंप गिनी जाती है उतनी एकवनमिक वैल्ट तो मातर एकासी हजार लोगों की है बन्हें एक طरफ करीब सवा सो अरब का भारत और एक तरर ये करीव एक लाख लोगock 80,000 में तो और और पलस कर दो थोड़े से एक तरक एक रख लोगों के पास में अतनी economic wealth है जितना कि 121 करोडre, 186 करोड़ भारतियों के पास में नहीं है 1848 करोड़ भारतियों के पास क्या रहा है यह सब क्या है इसब एसा जी भी बोलते हैं उसको पड़ालिक आदमी बोलते हैं और जो सरीर से मेहनत करता हैं उसको कारीगर बोलते हैं उसको स्ट्रमिक बोलते हैं उसको बुनकर बोलते हैं उसको वरकर बोलते हैं आदमी दिमाग से मेहनत करता हैं उसको डॉक्टर बोलते हैं उसको इंजिनियर बोलत तक की फीस लेता है तो एक आदमी जो दिमाग से मेहनत कर रहा है एड़ोकेट का एक उधार ले लो वो खाली कानूनन सला देता है कि ये धारा लगेगी ये ऐसा होगा और जा करके पांट दस मिनट आदा घंटा वो कोट में बहस करता है तुमारे लिए ठीक है तो वो बहस करन या कोई डॉक्टर जो है वो इलाज कर दे तो उससे कोई उसका दिमाग खराब हो जाता है और एक जो व्यक्ति सिमेंट की फैक्टरी में मेहनत करता है जो एक व्यक्ति स्टील की फैक्टरी में जो है मैं तो जाकर करके देखा है यहां बोकारों से लेकर के और तम तमाम सो सो दोसो दोसो किलो वजन उठाता है उसकी कमर तूट जाती है जो आदमे कोईले के ख़दानों में काम करता है तमाम और दूसरे पॉलिटिट जो इंडस्टी है पॉलिशन वाली इंडस्टी उनमें काम करता है उसको टीबी हो जाती है कितने लोग हैं धनबाद में मैंने द लेकिन बोधिक स्रम करने वालों को 99 प्रतिशत को इस शारीरी के नुकसान तो मेहनत का मुल्ले मजदूर को ज़्यादा मिनना चाहिए या दिमाग से मेहनत करने वालों को अब आप देखो आप सही बोल रहे हो मजदूर को जादा मिनना चाहिए लेकिन मजदूर को तो रोटी के भी लाले पड़े हैं जितने भी लाखों करोडों अर्बूं कमा रहे हैं वो तो दिमाग वाले कमा रहे हैं हम ऐसा हिंदुस्तान बनाना चाहते हैं जहां पर शरीर से महनत करने वाले भी सम्मान और से विमान के साथ जीये, उनके पास भी दोलत हो इसको बोलते हैं मजदूरों के लड़ाई इसको बोलते हैं श्रमकों के लड़ाई और वो भी हमारे ही हैं भाई अब मानों एक माबाप के चार-पांच बच्चे हैं एक किसान है एक मजदूर है एक उसमें कारिगर है एक उसमें बुनकर है और एक उसमें साइस ओफिसर बन गया है डोक्टर बन गया इंजिनियर बन गया या एड़ोकेट बन गया तो क्या उन चार भायों को नहीं देखेगा आज हम भारतियों को ये सोचने की जरूरत है कि आज जो हमें से डॉक्टर, इंजिनियर, सैंटिस्ट, एड़ोकेट और बड़े-बड़े नेता जो बन करके बैठे हैं वह ये सवासो करोड हिंदुस्तानी भी हमारे भाई हैं इनक की कमी नहीं है, दोलत की कमी नहीं है, आप सब कारे करता हूँ का आज यहां से एक पत्रक दिया जा रहा है, दोलत इस देश में करीब एक हजार लाख करोड़ रुपे की अर्थ व्यवस्ता इस देश के अंदर कितनी? और हम कोई खाली कोई सपना नहीं दिखाते हैं, हम यहां से कोई जूटा आकड़े प्रसुत नहीं करते हैं, मैं कहता हूँ यह दि हमने एक भी जूटा आकड़ा प्रसुत किया हो, तो दुनिया में जो बड़ी से बड़ी सजा होती, उससे सो गुना सजा दे दो, हमें फास सास्त्रों को याद किया मैंने कहा यह वेद सास्त्र योग सास्त्र तब तक अधूरा है जब तक अर्थ सास्त्र नया पड़ा जाए और लोगों को आर्थ एक न्याय ना दिला जाए तब तक सब कुछ बेकार है तीन सो लाग क्रोड रुपे का इस देश में सोना है सो लाग क्रोड रुपे का इस देश के अंदर शेर मार्केट है और शेर में भी जो स्टोक डिरेवटी मार्केट हो तीन सो चालिस लाग क्रोड रुपे का है community derivative market जिसको बोलते हैं वाइदा बाजार वोकर भी 170 लाग करोड रुपए का है 50 से 60 लाग करोड रुपए का माइनिंग का इस देश के अंदर कारोबार है और इसी तरह से माइनिंग के साथ-साथ इस देश के अंदर लेंड इंफरेस्ट्रेक्चर ये भी करीब 100 लाग करोड रुपए का बाजार है और इसके बाद तो सारे भारत की अर्थ व्यस्ता का हैल्थ है, अजुकेशन है, ड्रक्स उसको देखें तो वो भी जो है करीब 30 लाग करोड रुपए का है 10-10 लाग करोड रुपए पॉल्टिक्स में इस देश के अंदर करीब 15 लाग करोड रुपए का कारुबार होता है और महलाओं के श्रम का मुल्यंकन किया जाए तो वो करीब 15 लाग करोड रुपए का है और सबसे ज़्यादा अधुर भाग ये पूर देश के अंदर नक्सलवाद माववाद को देखा जाए तो वो करीब 1 लाग करोड रुपए से ज़्यादा है नकली करेंसी से देश के अंदर बहुत खतरनाक तरीके से करीब कोई कहता है 50,000 करोड रुपए कोई कहता है 1 लाग करोड रुपए नकली करेंसी घ्गूमती है और वो नकली करेंसी जब चालाते हैं इंदुस्तान में उससे जो हत्यार करेते हैं आतंकवाधी नकसलवाधी और उससे जो हमारे सत्रू-देसे ताक्त्वर Eğer बहुत खतरनाक यह पको अभी बताया खाली मैंने सुरू के साथ बाते याद रही हों जो बहुत महत के अंदर और सोला क्रोड़ पर तो मात रही नहीं जो है लेंड रियल स्टेट इन इंफ्रेस्ट्रक्चर के दर माइनिंग के अंदर और सोला क्रोड़ पर तो मात रही इस देश के अंदर रिटेल मार्क मात्र साथ जो हमारे economic sectors हैं, आर्थिक ख्षेतर हैं मातर साथ economic sectors नहीं देश की कितनी GDP है, कितनी economy है करीब 1000 लाख करोड की जिस देश के अंदर इतनी बड़ी अर्थ व्यवस्था हो, वो देश गरीब कैसे हो सकता है, लिकन ये 1000 लाख करोड की जो अर्थ व्यवस्था है वो एक प्रतिशत चंद मुटी बर लोगों के हाथों में कैद है बस इसको हमें मुक्त कराना है तो 99 प्रतिशत लोगों को आर्थिक और सामजिक नियाय का रास्त मैं बात एक कर रहा था आज हमारे सामने प्रश्ण है श्रम के मुल्यांकन में हो रहे पक्षपात को खत्म करने का आज हमारे सामने प्रश्ण है आदिवासि वनवासियों का बूसंबदाओं को बचाने का आदिवासियों को भी सम्मान और साविमान के साथ दिलाने का किसानों का प्रश्ण है हमारे सामने हमारे सामने प्रश्ण है कि हमें अपनी देश की भासा में पढ़ने का अधिकार नहीं है आप जितने भी जवान बैठे विए क्या आपका बुद्धिक स्थर ठीक नहीं है मुलबावद दिमाग ठीक नहीं होता तो यहां किसका ही सड़क पे पत्थर मार रहे होते है भी तो पागल हो गयता है 99 प्रतिशत लोगों का IQ लेवल 99 प्रतिशत लोगों की मैमोरी 99 प्रतिशत लोगों की बोधिक अक्षमता लगवग लगवग एक जैसी होती है आपको युनिवर्शिटी में पढ़ाई करने का मोका मिल जाए आई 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 टी के अंदर पढ़ाई करने का मोका मिल जाए आप में जितने भी बच्चे बैठे हुए हैं वो आई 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 टी को में टोप कर सकते हैं वो बहुत अच्छे इंजिनियर बन सकते हैं, आप में जितने भी बच्छे बैठे वे लगब निनानवे प्रतिशत अच्छे डॉक्टर बन सकते हैं, आप में जितने भी बच्छे बैठे में निनानवे प्रतिशत अच्छे इंजिनियर बन सकते हैं, आप में जितने भी बच चलाने के ख्षमता आप सब के भीतर बराबर है आप किसी से कम नहीं है फिर आप I.S. क्यों नहीं बन पाते हैं फिर आप I.P.S. क्यों नहीं बन पाते हैं फिर आप डॉक्टर इंजिनियर क्यों नहीं बन पाते हैं फिर आप बड़े होदों पर क्यों नहीं पोच पाते हैं आ तो आप लोग भी डॉक्टर इंजिनियर्स साइंटिस्ट और बड़े-बड़े होदों पर पहुंच सकते हो कि नहीं लेकिन क्यों कि आपको यह 99 प्रतिशत बच्चों को तो यह अगरेजी आगे नहीं बढ़ने देती घर में बोलते हैं खेत में बोलते हैं गाव में बोलते ह हिंदी यह अपने और स्थान यह भाषा और स्कूल कोलेज में क्या पढ़ना पड़ता है अंग्रीजी तो अंग्रीजी देख करके 99 प्रतिशत गाओं के बच्चों को रोक दिया जाता है बड़े होदों पर पहुंचने से हमारे संकल्प है कि हिंदुस्तान में पहले तो सम चाहिए मेडिकल का एजुकेशन है उस सब का सब भारतिय भासाओं में समाना अंतर रूप से उसमें पढ़ने का अधिकार होना चाहिए आज हम अपनी भाषा की लड़ाई लड़ रहें अरे अंग्रेज चले गए 65 साल पहले यह अंग्रेजी आज तो क्या कर रही है इस इंदुस्तान में बहुत जरूरी होने पर दूसरे देश की भासाओं पढ़नी चाहिए मैं मानता हूं लेकिन देश के अंदर देश की भास को ही सरव चे समान मिनना चाहिए और उसे में सारी व्यवस्ता चलनीगी है क्या जापान केंदर डॉक्टर इंजिनेस साइटिस आई साइपेस ओफीसर क्या वहां बड़े लोग नहीं है क्या जर्मनी के अंदर जापनिज में और चाइना के अंदर आपने देखा कभी जापान का प्रधान मंट्री कभी अंग्रेजी में भाषन देता है एक भी व्यक्ति वहाँ का अंग्रेजी में बात नहीं करता वहाँ जाओ आप किसी से बैए एक भी साइन बोड़ आपको वहाँ पर अंग्रेजी में नहीं मिलेगा हिंदुस्तान के कहीं पर भी हाइवे से लेकर के और संसद वहन विधान सबाओं तक पहुंच जाएए जादा से जादा यह होगा कि आपकी भासा नीचे लिख दी जाएगी उपर लिखी जाएगी अंग्रेजी इस अंग्रेजी को सबसे नीचे रखना है और अपनी मासा को सबसे उपर रखना है हमें अंग्रेजी से भी रोध नहीं है हमें अंग्रेजी से भी रोध नहीं है हम दूसरी की मा का सम्मान करेंगे लेकिन अपनी मा का अपमान करके दूसरों की मा का सम्मान करने वाला भारत माता का बिटा नहीं हो सकता किसी मा का सचा सपूत नहीं हो सकता भाशा के लड़ाई हमको लड़नी है किसानों के लड़ाई हमको लड़नी है शमकों के लड़ाई हमको लड़नी है आदिवासियों के लड़ाई हमको लड़नी है लेकिन लड़ाई कैसे लड़ेंगे जब तक चुनाव सुधार नहीं होगा इस देश की निज़ा मजधार में डोलती रहेगी एक तरफ चारसो लाग क्रोड़ पर लूटावा देश को वापस दिलाना है और आगे से बीस हजार लाग क्रोड़ पर की भूसंबदाओं की लूट को भी मचाना है चार उँ तरफ लूट मची भी है करेगा कौन इस काम को कोई फरिस्ता आएगा कोई दुबारे से राम क्रिष्ण आएगा अरे तुम अपने ही शकल में देखो तुमारे ही शकल में इस धर्ती पर फिर से राम का फिर से क्रिष्ण का फिर से शिव का फिर से बिरसा मुंडा का फिर से भगत सिंग का चंदर सिखर राजगुरु सुखदेव का और ये कामों को पूरा करना है इसलिए यूकों को आज बुलाया है तुम अपने आपको दीन हीन मत समझो हम गाओं के आदमी हैं समझते हम क्या कर सकते हैं हम तो अनपड माबाब की संतान हैं हम तो आदिवासी हम तो वनवासी हैं हम तो चोटे-चोटे घरों में पैदा हुए हैं, हमारे माबाप तो दुकानदार हैं, हमारे बाबाप तो सर्वीसमेन हैं, हमारे माबाप तो किसान हैं, हम तो मज़़ूर आदमी हम क्या कर सकते हैं, मैं तुम्हें यही भरोसा दिलाने के लिए आया हूँ मैं भी अनपड माबाब के घर में पैदा हुआ हूँ और आज तक मेरे माबाब जिंदा हैं उनको हस्ताक्षर करने नहीं आते और मुझे इसका कोई अफसोस नहीं है कि मेरे माबाब अनपड क्यों है बलकि मुझे इस बात का गर्व है चाहिए मेरे माबाब अनपड थे उन्होंने मुझे संसकार दिया आज मैं यहां पर पहुँचा हूँ और मैं चाहता हूँ जो अन्याए जो अन्याए मैंने सहा है जो सोशन मैंने अपने आँखों से देखा है जो अपमान और बेबसी को मैंने जीया है आने वाले मेरे हिंदोस्तान की बच्चों को युवाओं को ये बुरी दिन ना देखने पड़े इसके लिए मैं हर पल जीता हूँ और कुछ करना चाहता हूँ मैं सब जवानों से एक बात ये कहना चाहता हूँ हम ये सोच करके घर में मौन बैठ जाते हो अपने घरों के अंदर दर्वाजे बंद करके बैठ जाते हूँ हम कुछ नहीं कर सकते अब इस मिठक को तोड़ो अब इस निराशा को अपने भीतर से हटा दो तुम क्या नहीं कर सकते मैं अपने उधान दोंगा तो साइद आत्म प्रसंसा जैसे लगेगा लेकिन अब्दुलकराम साब को देख लो और तमाम आज भाजबेई जी यदिप उनका स्वास थे बहुत अच्छा नहीं गौलियर की एक सकरीं सी गली के अंदर पैदा हुए थे वो बारत के ऐसे प्रधान मंत्री बने जिनसे बहुत जादा लोग प्यार करते थे अब लालबादुर सास्त्री जो बहुत छोटे से कद के थे साधान से घर में पैदा हुए कोई सोच भी नहीं सकता था कि कभी ये देश का प्रधान मंत्री बने करमसद में जहां लोग पुरसादार वल्लबाई पटेल का जन्मों उस घर में भी मैं गया हूँ वो भी एक छोटी साधान से घर में पैदा हुए जैसा उनका घर था ऐसे तो हमारे सब के घर छोटी छोटी है ही लग बग सब के जब मैं एक अनपड मावाप के घर में पैदा हो करके आपके सामने बैठा हूँ और देश ये नहीं दुनिया के करीब 200 देशों के लोग मुझसे प्यार करते हैं तो मैंने एक होसला रखा और आज देश की सब से बड़ी सरकार जिसके पास में मनी पावर है जिसके पास में मिलटली पावर है जिसके पास में इतना बड़ा तंत्र है कि मुझे एक कदम गे आगे बढ़ने से वो रोकते हैं हर दिन सोचते हैं कि इस बाबा को कैसे खत्म किया जाए मैं हर पल ये सोचता हूँ कि मैं चाहिए एक दिन जिन्दा रहूँ चाहिए सो साल जिन्दा रहूँ लेकिन जो मुझे करना है मैं करूँगा जिस धरातल पर मैं जी रहा हूँ तब पूँच होगे तब तुम देखोगे कि किस तरह से चारो और शडियन्त रची जाते ये सामराजवादी ये ताक्तें जो पूरी दुनिया के जल जंगल जमीन भूज संबदाओं और अर्थव्यासा पर अपना आधि पत्ते साफित कर चुकी है उनके पास में मनी पावर है उनके पास में मिलट्री पावर है उनके पास में मसल पावर है उनके पास में गुंडे भी हैं उनके पास में सारे हटगंडे भी हैं उनके पास में कानून है मुझे वो एक कتم भी आगे बढ़ने से रोकते हैं लेकिन याक मुझे रोको लेकिन जो मुझे करना है आज करूँगा और जब तक जीऊँगा तब तक करूँगा अपने रास्ते से पीछे नहीं होते हैं कभी नहीं खाये थे सेव सेव तो मैं जब तक करी साइद 20-25 साल की उमर का हो गया था तब तक तक सेव के दर्सन भी नहीं किये थे हमें सोचते थे कि सेव तो बहुत अमीर लोग खाते हैं बादाम की एक गिरी अपने मूं में नहीं डाली थी चुकि बादाम गरीबों को कहा नसीब होता है गाउवालों को कहा नसीब होता है जिस गाउव में मैं पैदा हुआ आज तक भी वहाँ पर रेल नहीं जाती है जिस गाउव में मैं पैदा हुआ आज तक वहाँ पर कोई सरकारी बस नहीं जाती है वहाँ पर कोई साधन नहीं है ट्रांस्पोर्टेशन का जि मैं बहाँ से आया हूँ उन अंधिरों के बीच से मैं आपको इसलिए कह रहा हूँ आप जारखंड के गाउं से आई वे युवक है साधान परिवारों के युवक है चूंकि बड़े परिवारों के लोग कभी कोई बहुत बड़ी क्रांती नहीं कर सकते क्योंकि वो कहते हैं हम तो ठीक हैं इसलिए क्रा旗रानों तो günुकल कोई जोपड़ीओं में पňदा हुए युवक की जईसके अंदर करेंगा और इस क्रा唱 की जरूरत भी उने के लिए है और तुम्हारी जरूरत के लिए कोई दूसरा अपना खोन पसेना नहीं बहाएगा तुम्हें अपनी जरूरत के लिए तुम्हें अपनी हक के लिए अपनी लड़ाई लड़ने बढ़ेगी इसी का नाम है भारत सा अभिमान इसी का नाम है युवा भारत जिससे आपको जोड़ा गए तुम को ऐसा लगता है हम क्या कर सकते एरे तुम क्या नहीं कर सकते और मैं यह व्याख्यान देने के लिए नहीं आया हूँ कोई भाषन करने के लिए नहीं आया हूँ मैं उसको जीता हूँ और मैं सोचता हूँ जब मैं आगे बढ़ा होसला रख करके इस देश का युवा मुझे 60 करोड युवा हिंदस्तान के दिखाए देते हैं मुझे नहीं लगता कि 60 करोड जग जाएं मुझे 60 करोड जगे हुए युवाओं की जरूरत भी नहीं है मुझे 60 लाख भी नहीं चाहिए मैं तो कहता हूँ 60 करोड के युवा भारत में से यदि 60 हजार युवक भी जग गए तो देश की तकदीर और तस्वीर बदल करके रख देए जरा गंभीरता से सोचो इस बात को मैं क्यों लड़ रहा हूँ क्या चाहिए मुझे ठीक है मैं गाउं से जब बाहर निकला था थब अकेला था धीरी धीरी मेरी साथ लाखों करोड लोग जुड़ते गए आज मैं सस्तिती में पहुँच चुका हूँ कि देश की करोड़ों लोग मुझे भगवान की तरह पूसते मैं चाहूँ तो दुनिया के सारा शर्य भोग सकता हूँ मुझे चाहिए यह नहीं मेरा कोई शोक नहीं ना पहनने का सोक है जमीन पर सोता हूँ कहीं पर भी रहूँ चाहे कुछ लोगों को तो यह लगता है बाबा मतलब उसको यह दूद भी नहीं पीना चाहिए बोल बाबा आप दूद क्यों पीते हो तो मैंने का क्यों बोल पानी पर क्यों नहीं रहते हो फिर दूसरा एक और शातिर आ गया बोल बाबा आप पानी भी क्यों पी तो हवा पे क्यों नहीं रहते हुआ मैंने का भई मैं जमीन पर सोता हूँ बोलो जमीन पर क्यों सोते हो मैंने का धर्ती के भीतर गाड होगे क्या भई जमीन पर भी नहीं सवनों दो गए कुछ लोगों को इतना भी मैं कर रहा हूँ ये इसमें भी संतुष्टी नहीं है मैंने का वही मैं जमीन पर सोता हूँ इतना सा खाता हूँ बोलो इतना सा क्यों खाते हूँ अब उनकी तो मैं संतुष्टी नहीं कर सकता है मुझे हवाई जाज में गोमने का शोक नहीं है लेकिन कुछ को बाबा हवाई जाज से क्यों हा तो मन्का पैदल चलूगा तो हिंदुस्तान कैसे जाओंगा भूल नहीं हमारी तरफ पैदल जला करो पैदल चल लिया फिर तो ये बदमास पुरा हिंदुस्तान लुट लेंगे फिर तो बाबा पैदल की चलता रहेगा एक प्रंद में भी नहीं जा पाएगा मैं हञाद में कोई आना जाना सब्सक्राओन हूँ आप मेरे लिए कोई हञाद मेरा शोक नहीं है मुझे बलकि हवाई जहाज में बैठ करके खत्रा और मोल लेता हूँ कम से कम रेल रूल में बैठोंगा तो एक्सिडेंट भी होगा तो टूटा फूटा बचतो जाओंगा उसमें से तो गिरने के बाद कुस बचने के चांस नहीं है तो ये हेली कोप्टर में बैठना हुआई जहाज में बैठना ये हमारे लिए शोक नहीं हम मजबूरी में बैठते हैं कि मुझे हुआई जहाज में चलना पड़े मुझे पैदल चलना पड़े मुझे भूखा रहना पड़े, मुझे प्यासा रहना पड़े लेकिन मैं 121 कोड़ अपने भारत के लोगों के चेरे पर खुशी देखना चाहता हूँ, उनको न्याई दिलाना चाहता हूँ उनकी हक के लड़े लड़ना चाहता हूँ आज क्या है मेरा सुक मैं ये पहन रखता हूँ, कितने रुपे का होगा भई ये पहन? तीन रुपे वाला है साइदी, जिन्दगी का ये शोक मत बनाना कि तुम्हारे पास में कौन सी गड़ी है तुम्हारे पास में कौन सी गाड़ी है तुम्हारे पास में कौन सा पहन है तुमने कपड़े क्या पहने हुए है जिन्दगी में यह भी सोक मत बनाना कि तुम क्या खाते हो बस इतना जरूर खाना कि सरीर ठीक से चलता रहे शरीर को ताकतवर बना के रखने और शरीर को ताकतवर बनाने के लिए दाल रोटी सबजी पर्यापता है ये बर्गर पीजा खाने की जरूत नहीं है ये मीट रंडा खाने की जरूत नहीं है ये दारू पिहने की जरूत नहीं है शेरविंद कहते हैं मेरे जिन्दगे में तीन पागलपन है एक ये कि अपने जीवन के लिए जितना नितान तावश्यक है उतना अपने लिए प्रियोग करके जो मुझे भगवान ने दिया है सम मुझे देश धर्म मानवता के विश्व की सेवा में लगा देना है जो मुझे मिला है ये बहुत बड़ी बात है अरे जिन्दगी की रिक्वार्मेंट क्या है दो कपड़े तंढ़कने के लिए दो वक्त का खाना जिन्दगी को ठीक से चलाने के लिए ये भगवान का दियावा शरीर है जिन्दगी जिने के लिए दो कपड़े दो वक्त की रोटी और दो गजमीन फिर कहें दोरा रहा हूँ काम करना पूरा काम में कमी नहीं जो तुम्हारा काम है तुम किसान हो तुम मजदूर हो तुम कारीकर हो तुम बिजनिसमेन हो तुम डॉक्टर, इंजिनर, साइंटिस्ट हो तुम जो हो अपना काम पूरा करना लेकिन इच्छा कुछ नहीं दो वस्तरत, दो वक्त की रोटी और दो का जमीन जिन्दगी जिने के लिए पर्यापता है इसके अलावा जिन्दगी में कुछ मत चाहो फिर सारी दुनिया तुम्हारी है सारा जान तुम्हारा आज बहुत से लोगों को दिखता है बाबाजी को इतने लोगों ने इतना करून रुपए दान दे दिया बाबाजी ने पतंद्रियोग पीठ ये बना दिया विश्व विद्याला कर दिया ये बना दिया वो बना दिया ऐसा अरे भई बाबा को कुछ नहीं चाहिए और तुम जो कुछ मेरे पास में है संपूर्ण मेरा बाहर इस शरीर के अलावा जो कुछ है तुम सम मुझसे छीन लो तो भी मुझे अपने रास्ते से रोक नहीं सकते क्योंकि मुझे आउशकता नहीं मैंने दी पतंजली योग पीठ बनाने के लिए कुछ निमित था उसमें बन करके काम किया तो वो लोगों के लिए था ठीक है मुझे क्या करना उसमें पतंजली योग पीछ में जो मकान बने हैं मैंने अपने लिए नहीं बनाए वो लोगों की सेवा के लिए बनाए विश्वी द्याले कोई अपने लिए नहीं वहां किसके बच्चे पड़ेंगे तुम्हारे बीमार में हूँ नहीं तो इलाज तुम्हारे लिए पतंजिय उक्पीड तुम्हारे लिए विश्र विद्याले प्रूत समय लिए किसके लिए ये एक जीवन का बहुत बड़ा आदर्ष है मैं आप सब योगों से कहना चाहता हूं कभी मत सोचना कि मुझे क्या मिला कभी मत सोचना मुझे क्या मिलेगा बस ये सोचना जो मुझे भगवान ने मनुश्य का जर्म दिया है मैं सब कुछ सब के लिए करूँगा भगवान के लिए करूँगा मुझे अपने के लिए कुछ नहीं चाहिए और जिसको अपने लिए कुछ नहीं चाहिए दिल की तमन्ना क्या है मेरे ये कोई सपना ही नहीं कि मेरे पास जी कितनी जायदा है मैंने इसलिए अपने नाम एक इंच जमीन नहीं करवाई माँ बाप भी जब तक जिन्दा रहते हैं तो बच्चों के नाम उत्रादिकार तब जाता है उनका जब मर जाते हैं वो भी सोचते हैं जब तक जिन्दगी कुस्तों हमारे नाम बैंक बैलेंस रहना चाहिए घर, मकान, विजनेस, दुकान कुस्तों हमारे नाम होना ही चाहिए एक रुपए बैंक बैलेंस बैंक में खाता है नहीं खुड़वाए दुनिया के किसी भी देश में भारत में भारत सरकार ने एक साल तक पूरी जांच की और फिसले दिनों संसद में एक केंद्रिय मंत्री को बयान देना पड़ा हमने सारी दुनिया की खाक चान मारी बाबा राम देवी के नाम ने तो एक इंच हमें जमीन मिली ना एक रुपए कहीं बेंक बैलेंस मिला जब कुछ चाहिए नहीं ते क्या करना लेकिन याद रखो मैं सब जबानों से इस बात को कहना चाहता हूँ आपने जो जिंदगी को दाओं पर लगा करके जो सब के लिए सब कुछ करते हैं फिर वो सब के लिए सब के हो जाते हैं आज एक दो नहीं ऐसे हजारों लोग हैं जो लिख चुके हैं कि हमारा वारिस हमारा उत्रादिकारी बावा राम देव होगा पतंजली उगपीठ होगी क्योंकि ये जो काम कर रहे हैं वो भगवान का काम है हमारे बच्चों के हाथों में हमारी संपत्ति नहीं है मैं इसलिए इस बात को कह रहा हूं मैं आपको कोई प्रणोभन देने के लिए नहीं कह रहा हूं कि आपको हजारों लोग आपको अपना वारिस बना देंगे आपको उत्रादिकार में क्या-क्या संपत्ति मिल जाएगी कितना धन मिल जाएगा कितना यश मिल जाएगा मैं इसक इसी बात बता रहा हूँ, अर्विंद का एक पागल पन, मुझे अपने लिए नितांत जो आवश्यक है उसको छोड़ करके, जो कुछ मुझे मिल रहा है या मिलेगा, आप जब काम करेंगे तो मिलेगा, यह ऐसा हो नहीं सकता, कि आपको कुछ ना मिले, आप यदि सादु सन् करके भी अलिपत रहता है, यही जीवन का सचा आदर्श है, तैरना उन्हें को आता है, जो एक बार आपने आपको पाने में फैंक देते हैं, मुझे कहा गया कि आप मैंसे जवान जादा हैं, मैं सब को जवान माल लूँ, बोलो तो, जवान माल लूँ, कुछ बुजुर्ग भी हाँ भर रहे हैं, वाड में गाउं गाउं में जाना है, ठीक है, और वहाँ क्या करना है, सब को अंदुलन के बारे में बताना है, फिर उनको जोडना है, और ये काम आगे बढ़ाना है, ठीक है, तुमने जो देश भक्ती का व्रत लिया है, देश की सेवा का व्रत लिया है इसमें यदि तुमने धोखा किया तो तुम्हारी आने वाले कई पीडियों को सुख मिनने वाला नहीं है और यदि इस भगवान के काम में इस देश के काम में यदि तुमने अपना योगदान दिया तो तुम भी तर जाओगे आने वाले कई पीडिया भी तुम्हारी तर ज देखो मैं अपना दिल फाड़ के तुम्हें नहीं दिखा सकता और जो मेरे दिमाग में जो सारा ये दुनिया के जो चक्रवियू घूमते रहते हैं सारी दुनिया के जो शड़ी अंतरकारी ताक्ते मैंने सब देख लिया है कुछ बचा नहीं है क्योंकि जहां मैं खड़ा हूँ वहां पहुँचने में तुम्हें साइद कई जिन्दगिया लग जाएं क्योंकि साइद मैं भी कई जन्मों से चल रहा हूँ इसलिए ये काम बहुत खतरनाक है तो एक बात सुन लो कान खोल के संगठन निष्ठा जितने भी जवान हैं सब यूवा भारत में जुड़के काम कर रहे हैं बाकि पतंजली योग समीती में मैला पतंजली योग समीती में कुस भारत सौह इमान में कुस किसान पंचायत में ये 5 संगठन आपने तो अपने को जितने भी यूवा है उनका एक लक्षे है U.A. भारत युवंका क्या लक्षे है रा युवा भारत आम आदमी की घषया यह दिक इंसपेक्टर से लड़ने की नहीं होती है पुलिस वाले से लड़ाई हो जाए न तो आदमी सोसता है पता नहीं कबा करके डंडा बरसा दे पडोसी से ताकतवर से थोड़ी से लड़ाई होजाना बलुभा di maara, तो पडोसियों के साथ पंगा हो रखा, एक भाई का बी पी आहिए, उर रखा, मैंने का तकलीव क्या हो रही है, भलो से पंगा हो जाए तो आदमी परेशान पडोसियों से पंगा हो जाए तो आदमी परेशान यदि किसी पुलिस इंस्पेक्टर के साथ पंगा हो जाए तो परेशान और यदि किसी व्यापारी और टैक्सेशन डिपार्टमेंट से पंगा हो जाए तो परेशान और कोई हिंदू कि बड़ी बड़ी ताक्तों के साथ एक साथ ही पंगा मोल ले लिया है जिनके पास अपार धंदोलत है हमें पता है कि सरकार के पास में लाकों करोडों अर्मों खर्मों की संपत्ति मनी पावर, मिलेटरी पावर, सारी फोजें जल से ना थल से न वायू से ना इनीक अधीन है सारी पुली सारे प्रसासन टैक्सेशन डिपार्टमेंट सारे विभाग एक तरह से गॉर्मेंट और वो भी सेंट्रल गॉर्मेंट के साथ पंगा लेने का मतलब है दुनिया का सबसे बड़ा पंगा और उनके अधीन हैं सारी दुनिया की ताक्तों के उनके साथ सम्मंद है क्योंकि वो सब MNC से लेकर के सारे विदेशों से लेकर के सब सब के यहां पर गुलामी करते हैं यहां पैठ करके हमने यह पंगा बहुत सोच समझ करके मौल लिया है और जो इस पंगे में हमारे साथ आना चाहें उनका स्वागत है इसलिए आपको बुलाया है तुम किस जाती को हो मुझे कोई नहीं देखना मैंने आज तक अपने साथ में रहने वालों की भी जाती नहीं पूछी है स्वामी मुक्ताने जी मेरे साथ करी 25-30 सालों से हैं जो आस्रमें रहते हैं हमारे ट्रस्टी है हमारे मित्र हैं गुरुकुल की सखा आज तक मने नहीं पूछा तुमारी जाती क्या है आज अपने संगठन में 99 प्रतिशवत जो कारे करता हूँ उनकी जाती मैंने कभी पूछी नहीं मुझे इसे लेना है नहीं कुछ भी कि उसकी जाती क्या है मुझे आपकी जाती से कोई लेना देना नहीं है मैं तो सब जातीयों का सम्मान करता हूँ मैं जाती का अपमान नहीं करता हूँ मुझे आपकी मजभ के हैं मुझे इससे भी कोई लेना देना नहीं आगतों को दुनिया से निश्टान अबूत कर देना है ऐसा काम करना है मिलकर है जब तुम मेरे सामने बैठे होते हो तो लगता है बावा से उप पजल पजल मचा देंगे सारी दुनिया में पढ़ाय मचा देंगे और तुमारे भीतर पढ़ाय कारी ख्रमता है तोड़कर धरा को फोड़ा आसमा की काली मा जगादे सुप्रभात को फैला दिया अपनी राली मा तेरी शुब्र किर्ट विश्व संकत्तों को तारती उठो जवान देश की वसुंधरा निहारती रगों में तेरे बह रहा है खुन राम शाम का जगत गुरु गोविंदा और राज पूति शान का तुछल पड़ा तो चल पड़ेगी साथ तेरे भारती तुही राम है तो ही कृष्ण है तुही अनुवान है तुही शिव है तेरे ही भीतर वो लाखों करोडों र तुह रिशियों की संतान है तुह भगवान की संतान है उसको खुदा को अल्ला को अकाल पुरुष ओल्माइटी गोड को कोई फरक नहीं पड़ता है जब तुह ऐसा सोचता है तो तेरे भीतर एक जोश एक जनून एक आग पैदा होती है अगनी आसमी जन्मना जात वेदा मैं जन्म से एकनी पैदा हुआ हुँ मेरी आखों में सपना एक सुनि भारत का एक सुनि मिश्व का युग निर्मान का राष्ट्रे निर्मान का अर्कस्तिधात और असोई मिमाने मैं इस धरती की बात नहीं मैं द्यूलोक अंत्रिक्शलोक और प्रस्वी लोक अपने पैरो मुसीबते आएं, मेरे कदम आगे बढ़ते जाएंगे, चाहे कितने ही संकट आएं, कितने ही मुसीबते आएं, कितने ही प्रतिकूलते आएं, कितने ही मुझे अपमानी तो होना पड़े, चाहे कितने ही विश्के घोंट मुझे पीने पड़े, मैं चलता रहूंगा अपनी रा आपने वाला कभी भी हिम्मत हारने वाला नहीं हूं चरेवेती चरेवेती ही मेरे जीवन का अधर्श है कितम में दक्षन हस्ते जयों में सब जाए जब तुम मेरे सामने बैठते हो ना तो तुम्हें लगता है हम बदल देंगे सारी जहान को लेकिन पताने कहां से कहन से संस्कार आजाते हैं घरों में जाकर कि बाबा कह तो रहे थी ठीक लेकिन बदलेगा नहीं जमाना फिर सो जाता है किसी बदलेगा जमाना इतने ताकतवर हो गए हैं ये लोग इनके हाथों में तो सब कुछ है मैं तो एक गरीब का बेटा हूँ, मैं तो एक किसान का बेटा हूँ, मैं तो कारीगर मजदूर का बेटा हूँ, मैं तो एक सोटी सी व्यापारी का बेटा हूँ मैंने इस काम में पंगा मोल लिया तो मेरे बाप को उजाड देंगे मैं तो इस काम में पंगा मोल लिया तो मेरे गरी माबाप को मार देंगे ये लोग मैंने ऐसा किया तेरे तो माबाप को उजाड देंगे तेरे तो घर परिवार को उजाड देंगे अरे तेरे पास उजाडने के लिए है क्या इस देश के 99 प्रतिशत लोगों के पास में उजडने के लिए उजाडने के लिए कुछ नहीं है लगोगे तो सब कुछ बच जाएगा और नहीं लगोगे तो जो कुछ हो वो भी खतम हो जाओगे तुम्हारे पास में उजाड़ने के लिए है क्या दो एकट जमीन ले करके बैठे हो एक छोटी सी दुकान ले करके बैठे हो 99 प्रतिश्यत लोगों के पास में है क्या 5-10 लाख रुपए का बैंक बैलेंस है अरे मेरे पास मैं मानो कुछ भी नहीं था और आज देश के दुनिया के लोगों ने मुझे सब कुछ दिया आज पहले मेरे पास में कुछ भी नहीं था और आज दुनिया की दृष्टी से कहते हैं बाबा राम दियो बड़ा ताकतवर हो गया यह पताbies नी इसको ओपदेश के दुनिया के लोगों ने इतना क्यों सहीं हो करके इतना ताकत दे दिये आज अपना सब कुछ दाओं पर लगा करके लगाओं और आपसे भी कहता हूँ आओ सम मिल करके लड़ो यदि सम मिल करके लड़ोगे तो सब कुछ बच जाएगा और यदि आज नहीं खड़े हुए तो सब कुछ उजड़ जाएगा लेकिन होसले कमजोर मत पढ़ने दो अरे उम्र कोई ये तो शरीर के उम्र होती है आत्मा तो अजर अमर नित्य है तो तुम सदा युवा हो तो सुचती क्यों बुठे हो और माना थे इन जवानों के तो सामने अभी इनके पचास साथ साल की उम्रे इनको तो बहुत कुछ देखना है देखो बुचुर्गो सुन लो दस बीस बीच में बैठे हैं मेरे पिता तुल्ले हैं यदि तुमने नहीं किया ना कुछ थोड़े दिन बाद में वैसे भी जाकर के समसान में राक ही बननी है यदि दस बीस साल बचे हैं और वो इस देश के काम आ गए तो आपका आपके कुलवंश का दुनिया में नाम अमर हो जाएगा नहीं तो योहीं आया था और योहीं गीदड़ों की जानवरों की मौत मर जाएंगे क्या बचेगा अपना इसलिए जिनके दस बीस साल सेश हैं जीवन के वो लगा दो जीवन के आहूती सराश्टियज में इस भगवात कारिये में और वह जिनका पुरा जीवन सेश है वो पुरा जीवन दाओं पर लगाओ तो आपका भविश्य अच्छा होगा ये देश अच्छा होगा आपका करेक्टर अच्छा होगा आपका कैरियर अच्छा होगा एक कंट्री अच्छा होगा हम रुपए अपना उच्छा होगा आज अपने रुपए की कीमत का है डॉलर पॉन के बराबत हमारे देश की जीडिपी हमारे देश की ग्रोथ रेट हमारा देश का एक्सपोर्ट हम हमारे सब कुछ अच्छा होगा आर्थिक द्रिष्टी से सामजिक द्रिष्टी से अध्यात्मिक द्रिष्टी से सारित्रिक द्रिष्टी से सब कुछ बचेगा तो आप लोगों को अब लग जाना है क्या करना जाकर कि गाउं गाउं में बताना लोगों को सब को बताना अपने ऐसे यूवक हैं जो तहसिलों से और गाउं से हैं तहसिल वारे और गाउं वाले हाथ उठा हो तो तहसिल वाले गाउं वाले बहुत हैं मैंने भी हाथ उठा रहे हैं मैं भी गाउं वाला ही हूँ हाथ नीचे कर ला और ये सहर वाले भी ज़्यादा राजी मत होना तुमारे भी सब पुरोज गाउं से आये थे कोई आसमान से नहीं आये थे जितने भी सहर में बैठे हैं सब के बड़े बुजुर्ग 10, 20, 50, 100, 500, 200 साल पहले कहां से आये थे तो हमारे हिंदुस्तान की 99 प्रतिशाद भारत वासी क्या हैं सब ग्राम वासी आपने यदि गाउं की भलाई के लिए काम नहीं किया ना तो स्वर्ग में बैठी बैठी आत्में तुमको साप देंगी और यदि तुमने गाउं की भलाई के लिए काम किया तो स्वर्ग में बैठी वो आत्माएं भी आपको आशिरवाद देंगी भगवान भी आशिरवाद देगा और इस बादेश का भाग्योदा हो जाएग ये जो तहसे और गाउं से जो बच्चे आएं तो सब आप जब उनको सब बातें बताएंगे चार पहीज याद कर ले न फिर ऐसी बोलोगी जैसे मैं बोल रहा हूं पहले अपनी जाकर के बात बताना फिर आंदोलन समीती बनाना तीसरा फिर आंदोलन समीती बन गई फिर ग्राम सबा है तो उसके असे गनेचर भी ले लिए कि भाई तुम्हें इस आंदोलन में समर्थन करो तीसरा काम भाई आप इस काम में एक सन्यासी ने अपना सब कुछ दाओं पर लगा कर और दुबारा से पूरे शडियंत्रकारी ताक्तों को खत्म करना है अब वर्ल्ड मेंक यहीं बनेगा आई एम एफ यहीं बनेगा यू एनो यहीं बनेगा डव्लू टयो यहीं बनेगा और भारत से ही पूरी दुनिया चलेगी ऐसा भारत हम सब को मिल करके बनाना है फिर यह डोलर और पॉंड का अंतर नहीं रहेगा बराबर करन्सी हो जाएगी फिर भारत पूरी दुनिया को हम किसी के उपर अत्याचार नहीं करना चाते लेकिन अपना हक चाते हम भाई बहनो सब को जाकर के बताना और बोला आओ नो अगस्त को दिल्ली में आओ तो लोग अपना नाम लेखाएंगे उनको बोलो भाई चाहे रिजर्वेशन करा के आओ चाहे अपने कार से आओ चाहे अपने मोटर साइकल से आओ कैसे भी आओ किसी भी कीमत पर देश को बचाने के लिए नो अगस्त को दिल्ली पहुंचना है आपको भी पहुंचना है एक दो तीन दिन की पांस दिन की स्कूल में जो पढ़ रहे विद्यार थे हो छुट्टी ले लेना अरे बैब पढ़ाई करोगे तो कौन से पांस दिन में आई आईपीयस ओफीसर बन जाओगे और मजदूरी भी कर लोगे तो क्या 500 अजार रुपे कमा लोगे रुम्भयापार धंदा कर लोगे दो चार पांस दस अजार रुपे कमा लोगे अरे यदि घर में ऐसे ही पढ़े रहे तो कुछ नहीं पाओगे और यदि 9 अगस्त को दिलने आओगे तो 400 लाग करोड़ पे वापस आने का रास्ता खुलेगा भष्टा चार मुक्त भारत अपने हाथों से बनाने का मौका मिलेगा और करी 20 अजार लाग करोड़ रुपे की भू संबदाएं जो लुट रही हैं उनको बचाने का रास्ता खुलेगा भाई बहूत कुस काम होना है तो उनको बताओ फिर समय जो योग करना जानता हूं उसको बो भाई तुम योग करना अपने अपने गाऊं में अपने बाढ़ में जब तक अच्छा इंसान नहीं बनेगा अच्छा हिंदुस्तान नहीं बन सकता, अच्छा इंसान योग से बनेगा, ध्यात्म से बनेगा, तो सब को क्या करना है, योग, जितने भी आप भी बैठे हो, सबस्त में एक घंटा योग क्या करो, मजबूत भुजायों ने सी ऐसे तुमारी, टना टन, ऐसे थुल थुल नहीं, अले चर्क पचर, ऐस ध्यान भी क्या करो, ध्यान भी क्या करो, एक घंटा सब को योग करना है, सब को कराओ, तो उसमें बोलो, जो जो योग कराने बाले है, योग गाओं में, घर घर में होना चाहिए, हर एक गाओं में, हर एक वाड में, एक योग की कक्षा लगनी चाहिए, और जब मैं दुब हम एक दरीद्रता भी नहीं चाहिए हमें आर्थिक दरीद्रता भी नहीं चाहिए फिर उनको बोलो भैया तुम आपडेट रहने के लिए योग संदेश पढ़ा करो आस्था संसकार आधी टीवी चैनल देखा करो सब ये पांचों काम करने हैं सब युवाओं को जा करके अब बात समझ में आ गई ये पांच काम आपने कर लिये ना तो समझ लेना हिंदुस्तान जाग जाएगा मुझे पूरा भरोसा है जो आग मेरे भीतर निरंतर जल रही है वाग एक दिन जरूर 121 कोड़ लोगों के सीने में जलेगी और ये सारा अंधिरा छटेगा नया सवेरा आ झाल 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 झाल